तो दूसरी में बात करने वाले की PD Technologies की and Outstanding Outstanding Performance इन थे. इंट्राडे ठीक है, उस दिन की बात कर रहा हूँ. मैं फिर से हमें वापस स्टॉक के अंदर गया गिरावर देखने को मिल रही है. सबसे पहले एक चीज समझ लो की KPIT किस सेक्टर के अंदर काम करती है. तीन सीजन IT सेक्टर स्टॉक ठीक है, IT सेक्टर अभी क्या करे? IT सेक्टर में अगर आप Bipro को देख लो नीचे Mind Tree, देख लो नीचे Infosys, TCS सारे के सारे स्टॉक्स में करेक्शन देखने को मिला है, सो KPIT में भी आपको यहाँ पर करेक्शन देखने को मिलेगा. हमें बस एक ही चीज़ चाहिए कि IT सेक्टर थोड़ा सा यहाँ पर एक रिकवरी दिखाई तो हमें KPIT में भी डेफिनिटली रिकवरी देखने को मिलेंगी तो गिरावट के पीछे का एक रीजन है वो है पूरे के पूरे IT सेक्टर में. सेल आफ सेकंड थिंग यहाँ पर दोस्तों के हैं. यहाँ पर अभी एक ट्रेन लाइन का एक रिजिक्शन लेवल बन चुका है. अन्थे टाउन साइड जो पहले हमारा रेजिस्टेंस था, 600 का सौरी जो स्पोर्ट था और एक टाइप से स्पोर्ट भी है और एक टाइप से रेजिस्टेंस भी है. अभी के जो प्राइस है, उसके लिए वो रेजिस्टेंस है 600 लेवल का और अगर 600 के उपर निकल गया तो फिर वो स्पोर्ट की तरह काम करेगा. सेकंड जो इमीडियेट स्पोर्ट था, हमारा वो है 500 का स्टॉक अभी कर क्या रहा है? स्टॉक इस रे रहकी कैंडल हो, कुछ इस टाइब की भी चलेगी, इस टाइब की भी चलेगी. लेकिन ये जो छोटी छोटी कैंडल्स है ना, ऐसी नहीं होनी चाहिए. थोड़ी सी स्ट्रांग होनी चाहिए, थोड़ी सी स्ट्रांग होनी चाहिए. comparatively to last one week ठीक है, तो अगर यहां से breakout देत तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की तो यहां पर बिल्कुल भी जरूरत नहीं है ठीक है यह जो है वो नेगेटिव लोग कहां से आ रही है पूरे के पूरे जो IT सेक्टर में सफल रहा है वहां से ही आता वो में देखने को मिल रहा है तो दूसरी और हम यही करते वीडियो अ प्लीज लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना